पापा आज हम मैथ मैजिक करेंगे।
ऐसा क्या मैजिक करके दिखाओगे आज?
देखते जाइए।
चलिए बताइए फिर क्या करोगे आज?
पापा हमने बोर्ड पे एक नम, नंबर लिखे हैं, उनमें से आप एक नंबर सोचो।
हम्म, इनमें से एक नंबर सोचना है, सोच लिया मैंने,
उसको टू से मल्टीप्लाई करो,
कर दिया मल्टीप्लाई,
उसमें टू प्लस करो,
ठीक है कर दिया,
फाइव से मल्टीप्लाई करो,
हम्म, कर दिया,
उसके अंदर वन माइनस करो।
चलिए वन माइनस भी कर दिया। अब
अब जो आपके पास आंसर आया है वो टू डिजिट नंबर होगा।
नंबर तो टू डिजिट नंबर ही है।
पापा जो आपके पास जो आपने नंबर सोचा है वो यहाँ पर आएगा और पीछे आएगा नाइन।
हेलो फ्रेंड्स, आज की ट्रिक आई होप आपको सबको समझ आ गई होगी, बट स्टिल मैं उसे अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से देखिएगा। जैसे यहां पर वन से लेकर नाइन तक कोई भी नंबर आपने सोचने के लिए बोला किसी को, लेट्स सपोज मैंने फोर नंबर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद के स्टेप्स क्या थे वो याद रखिएगा। सबसे पहला स्टेप था कि जो नंबर हमने सोचा है अपने मन में उसको टू से मल्टीप्लाई करना है। देखिए मैंने टू से मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आया एट। अगला स्टेप क्या था? टू ऐड करना, तो इसलिए एट में टू ऐड करेंगे तो क्या होगा, टेन बन जाएगा। थर्ड स्टेप फाइव से मल्टीप्लाई करना, दैट मीन्स टेन मल्टीप्लाई फाइव ये बनेगा जी फिफ्टी। और लास्ट में वन सब्ट्रैक्ट करना, दैट मीन्स जो फिफ्टी आंसर आया है उसमें से वन सब्ट्रैक्ट करिए तो आंसर क्या बनेगा, फोर्टी नाइन। तो आप देखिए अगर मैंने फोर सेलेक्ट किया था तो यहां पर आया फोर, पीछे बना नाइन। आप इनमें से कोई भी नंबर आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं। आप एट सेलेक्ट कर लीजिए, एट के साथ सेम स्टेप्स लगाइए, आपका फाइनल आंसर बनेगा एटी नाइन और पीछे वाली वैल्यू नाइन, आगे वाली वैल्यू जो नंबर आपने सोचा था। इस ट्रिक को अपने दोस्तों के साथ, कहीं भी बच्चों के साथ इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह से अगर आप छोटे बच्चों के साथ ये ट्रिक यूज करेंगे बच्चों का मैथ्स में इंटरेस्ट बनेगा, राइट। और अगर बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर सकते हैं। और मैं इसमें एक चीज और ऐड करना चाहता हूं, इवन दो कि हमने वन से लेकर नाइन तक इस ट्रिक को यूज करना सिखाया है, अगर मान लो आप जीरो भी ऐड कर लें कि जीरो से भी इस ट्रिक को लगाकर देखें तो इसका आंसर हमेशा नाइन आएगा इस पूरी कैलकुलेशन का। अब नाइन मतलब टू डिजिट नंबर का आंसर अगर देखा जाए तो उसे जीरो नाइन काउंट कर लेना है। जीरो नाइन मतलब जो नंबर सोचा था वो जीरो, पीछे आ गया नाइन। तो इस कैलकुलेशन को परफॉर्म करके देखिए, डेफिनेटली बच्चे एंजॉय करेंगे। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.